Hello everyone, welcome to Sleepy Classes. कैसे हैं आप लोग? होपफुली अच्छे होंगे। तो आज का जो हमारा वीडियो है थोड़ा स्पेशल वीडियो है, ठीक है। इसमें हम लोग क्या करेंगे, पार्लियामेंट्री मेजॉरिटी से रिलेटेड जो भी आपका डाउट है उसको यहाँ पर क्लियर करेंगे, ठीक है। देखिए पार्लियामेंट्री मेजॉरिटी जो है वह बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी, और अगर आप कोई न्यूज़ आर्टिकल पढ़ते हैं या कोई एडिटोरियल पढ़ते हैं जहाँ पर पार्लियामेंट्री लेजिस्लेशंस के बारे में बात होता है तो वहाँ पर भी जो है इन सब मेजॉरिटीज़ का जो है वो जिक्र होता है, ठीक है। तो इनके बारे में आपको क्लैरिटी होना जो है बहुत ज़रूरी है। अब हम लोग क्या करेंगे, इस वीडियो में देखेंगे कि, कि, कितने टाइप्स ऑफ Majorities होते हैं, ठीक है, जो हम लोग यूज़ करते हैं अपने लेजिस्लेटिव प्रोसेस में, और देखेंगे कि इसमें जो जहाँ पर भी जो कन्फ्यूजन वाला पॉइंट होता है उसको भी हम लोग हाईलाइट करके जो है यहाँ पर क्लियर करने का कोशिश करेंगे। तो चलिए हम लोग देखते हैं। देखिए सबसे जो, जो बेसिकली हम लोग जो Majorities पढ़ते हैं पार्लियामेंट्री या स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के रेस्पेक्ट में, वो है आपका कौन सा, simple majority, absolute majority, effective majority और आपका स्पेशल मेजॉरिटी, ठीक है। देखिए अब हम लोग एक एक करके चीज़ों को देखेंगे। सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि ये कन्फ्यूजन क्यों एग्जिस्ट करता है आपका, कि हम लोग का सिंपल मेजॉरिटी क्या होता है, एब्सोल्यूट मेजॉरिटी क्या होता है, ठीक है। तो ये कन्फ्यूजन जो है वो इसलिए है क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन में जो है वो कहीं पर भी एक्सक्लूसिवली मेंशन नहीं है कि कौन सा मेजॉरिटी है वो कैसा है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि किसी शेड्यूल में दे दिया गया है या किसी पार्ट में दे दिया गया है कि अच्छा चलो हम लोग डिफाइन कर रहे हैं Majorities ऐसे होंगे, एक होगा आपका सिंपल, एक होगा आपका एब्सोल्यूट, एक होगा इफेक्टिव, एक, एक होगा स्पेशल। इस तरह का जो है प्रॉपर डेफिनेशन जो है आपका कॉन्स्टिट्यूशन में जो है वो नहीं दिया हुआ है, ठीक है। ऐसा बहुत सारा चीज़ है जो कॉन्स्टिट्यूशन में हम लोग या तो उसको जो है हाई सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट जो है उसको इंटरप्रेट करता है, ठीक है, या फिर हम लोग जो है क्या करते हैं विद इन आर्टिकल्स को पढ़ पढ़ के जो है फिर हम लोग एक निकालते हैं निष्कर्ष कि अच्छा ऐसा मेजॉरिटी होता है तो उसको सिंपल बोल देते हैं, ऐसा होता है तो उसको एब्सोल्यूट बोल देते हैं, ऐसा होता है तो उसको स्पेशल बोल देते हैं, ठीक है। जैसे और कुछ टर्म्स है, जैसे आपका ऑफिस ऑफ प्रॉफिट आप सुनते होंगे, ऑफिस ऑफ प्रॉफिट, ठीक है, जिन्होंने भी POLITY पढ़ा है उनको ऑफिस ऑफ प्रॉफिट पता होगा। तो ऑफिस ऑफ प्रॉफिट का भी जो है क्लियर डेफिनेशन जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं दिया हुआ है, ठीक है। ऑल्दो कॉन्स्टिट्यूशन बहुत ही लेंदी डॉक्यूमेंट है, बहुत डिटेल में बहुत सारा चीज़ दिया हुआ है, लेकिन कुछ कुछ चीज़ जो है वो हम लोग को जो है वो अपने से निकालना पड़ता है, समझना पड़ता है, इंटरप्रेट करना पड़ता है, और बहुत सारी चीज़ जो है हम आप ऑब्वियसली जो हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स हैं, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट, वो उसको इंटरप्रेट करते हैं, ठीक है। तो इस कन्फ्यूजन को एग्जिस्ट करने का बस मेजर रीज़न यही है कि कोई भी चीज़ जो है वो एक्सक्लूसिवली मैंशनड नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन में, ठीक है। ये एज सिंपल एज that है। अब हम लोग क्या करेंगे कि इसी चीज़ को समझने का कोशिश करेंगे कि क्यों यहाँ पर ये कन्फ्यूजन होता है, ठीक है। तो इस कन्फ्यूजन को आज हम लोग जो है कोशिश करेंगे कि एंड करने का, फिनिश करने का, ठीक है। तो एक एक करके हम लोग सारा चीज़ को देखते हैं।
देखिए, अब जो है हम लोग यहाँ पर देखेंगे, ऐसे तो जो Majorities हैं ये आपके स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में भी काम करते हैं, ठीक है, लेकिन मेजरली हम लोग जो Majorities पढ़ते हैं इन कंटेक्स्ट ऑफ Parliament पढ़ते हैं, ठीक है। और Parliament बेसिकली आपका दो हाउस से कॉम्प्राइज, कॉम्प्रोमाइज मतलब कॉम्प्राइज होता है, एक है आपका लोअर हाउस, ठीक है, और एक है अपर हाउस। लोअर हाउस जो कि लोकसभा होता है, इसमें करेंटली अभी कितने मेंबर्स हैं, 545 मेंबर्स हैं, ठीक है, जिसमें 543 जो है वो इलेक्टेड मेंबर्स है, प्लस 2 जो है वो आपका नॉमिनेटेड एंग्लो इंडियन है, ठीक है। उसके बाद आपका जो राज्यसभा है उसमें भी अभी करेंटली जो है 245 मेंबर्स है, जिसमें आपका 233 मेंबर्स जो है दैट इज़ इनडायरेक्टली इलेक्टेड, जो कि आप जानते हैं, प्लस जो है 12 दैट इज़ आपका जो है वो नॉमिनेटेड मेंबर्स हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर आप देखें कि इस इन दोनों हाउसेज के रेस्पेक्ट में ही हम लोग देखेंगे जितने Majorities कैसे वर्क करते हैं, ठीक है। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। देखिए, अब ये किसी साल का, ठीक है, किसी भी किसी साल का ये लोकसभा का जो है रिजल्ट्स है, ठीक है। अब टोटल स्ट्रेंथ जो है लोकसभा का वो 543 है। अब हम लोग सबसे पहले पढ़ने जा रहे हैं एब्सोल्यूट मेजॉरिटी। एब्सोल्यूट मेजॉरिटी क्या होता है, पहले हम लोग टर्म देख लेते हैं, डेफिनेशन देख लेते हैं। Majority of more than 50% of the total membership of the house, ठीक है। टोटल मेंबरशिप को हम लोग जो है वो टोटल स्ट्रेंथ भी कहते हैं, ठीक है। कुछ टर्म्स हैं यहाँ पर जिसको आपको ध्यान देना है और आपको जो है नोट कर लेना है, ठीक है। जैसे यहाँ पे एक है टोटल स्ट्रेंथ, उसके बाद हम लोग देखेंगे what is present and voting. तो इस तरह के कंसेप्ट जो है आपको थोड़ा सा याद रखना पड़ेगा और थोड़ा सा समझना भी पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर एक एक टर्म्स को जो है आप नोट करके रखें। अब जैसे एब्सोल्यूट मेजॉरिटी क्या होता है कि जब आपका मेजॉरिटी जो है वो 50% जो टोटल मेंबरशिप का है उसका होना चाहिए। जैसे यहाँ पर अगर हम लोग 543 मेंबर्स हैं तो 543 मेंबर्स हैं तो बेसिकली अगर आप इसको 2 से डिवाइड करते हैं तो कितना होता है आपका 27, 271 पॉइंट समथिंग आता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको इस एब्सोल्यूट मेजॉरिटी गेन करने के लिए आपको कितना वोट्स चाहिए, 272, ठीक है। अगर आपके पास 272 वोट्स है या 272 मेंबर्स हैं आपके पास, तो जो है वो आप बोलेंगे कि आप जो है वो एब्सोल्यूट मेजॉरिटी कमांड करते हैं। अब एब्सोल्यूट मेजॉरिटी हम लोग कहाँ बेसिकली यूज़ करते हैं, हम लोग यूज़ करते हैं जनरल, जब भी जब आपका जनरल इलेक्शन होता है, जैसे लोकसभा में इलेक्शन है, तो हम लोग कैसे बोलते हैं कि कोई भी पार्टी या को, कोई भी अलायंस जो है वो वो जो है वो लोकसभा इलेक्शन जीत गई है, तो वो क्या करेगी, वो मिनिमम 272 जो है वो उसको सीट्स जो है वो जिस पे उन्होंने कंटेस्ट किया है उस पर उनको जो है वो जीत चाहिए, मतलब 272 सीट्स उनको जीतना पड़ेगा। तो जब इस तरह का मेजॉरिटी का बात होता है तो इसको हम लोग बोलते हैं एब्सोल्यूट मेजॉरिटी। तो क्या हुआ, एब्सोल्यूट मेजॉरिटी का क्लियर बात हुआ कि 50% ऑफ टी एस एच, ठीक है, टी एस एच जिसको बोलते हैं टोटल स्ट्रेंथ ऑफ हाउस या टोटल मेंबरशिप ऑफ हाउस जिसको भी आप बोल सकते हैं, टी एम एच या टी एस एच, इसका जो 50% होता है इसको हम लोग बोलते हैं एब्सोल्यूट मेजॉरिटी, ठीक है। अब अगर आपको कहीं क्वेश्चन, और एब्सोल्यूट मेजॉरिटी का जो डिस्कशन होता है वो बेसिकली जब होता है जब हम लोग इलेक्शंस का लेते हैं। इसके अलावा जो है एब्सोल्यूट मेजॉरिटी जो है वो बहुत कम जगह यूज़ होता है। मेजर लेजिस्लेशंस जो इवन आपके Parliament में होते हैं वो आपका सिंपल मेजॉरिटी से होता है, स्पेशल मेजॉरिटी से होता है, ठीक है, उसको हम लोग देखेंगे। लेकिन जब हम लोग एब्सोल्यूट मेजॉरिटी का बात करते हैं तो वो बात आता है आपका जब जब इलेक्शंस होता है, क्योंकि हम लोग को क्या करना रहता है, फिफ्टी परसेंट ऑफ जो भी टोटल स्ट्रेंथ है उतना ज़्यादा सीट्स हम लोग को लाना पड़ता है किसी भी इलेक्शन को जीतने के लिए, ठीक है। तो यहाँ तक आपका क्लियर है। ये आप एक लोकसभा का एक इलेक्शन है, देख रहे हैं आप यहाँ पर देखिए जो एनडीए है वो, उसने 334 सीट्स लाया था, तो ऑब्वियसली ये 272 से बहुत ज़्यादा है, तो ये जो है आप कह सकते हैं कि ये आराम से ये इलेक्शन जीत गई थी ये पार्टी, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग ने समझा एब्सोल्यूट मेजॉरिटी। इसके बाद आता है देखिए सिंपल मेजॉरिटी। सिंपल मेजॉरिटी क्या होता है, हम लोग पहले डेफिनेशन देखेंगे। Majority of more than 50% of the members of present and voting. अब यहाँ पर देखिए दो वर्ड है, प्रेजेंट एंड वोटिंग। अब देखिए क्या होता है, लोकसभा में आपका जब इलेक्शंस हो जाता है, नॉर्मल प्रोसीजर चालू होता है, लेजिस्लेटिव प्रोसीजर चालू होता है, तो एक दिन सोचिए आप एक Parliament का, एक लोकसभा का सेशन चल रहा है, ठीक है। अब उसमें जितने मेंबर्स हैं 543 या 545 मेंबर्स जो है वो टोटल, उसमें से जो है डेफिनेटली बहुत सारे लोग प्रेजेंट नहीं होंगे, कुछ लोग एबसेंट होंगे, ठीक है। तो जो लोग एबसेंट हैं उनको हम लोग काउंट नहीं करेंगे, ठीक है, उनको हम लोग काउंट नहीं करेंगे। तो सबसे बड़ा बात आ गया आपका पहले प्रेजेंट, जितने लोग प्रेजेंट हैं उसमें से। अब इसमें से क्या होगा, कुछ लोग जो है वो एब्सटेन करेंगे। एब्सटेन मतलब क्या हुआ कि वोट नहीं करेंगे, एब्सटेन फ्रॉम वोटिंग, ठीक है, कुछ लोग वोट नहीं करेंगे तो उनको भी हम लोग हटा देंगे। जैसे अगर आप मान के चलिए कि 600 मेंबर्स है, हाइपोथेटिकल हम लोग ले रहे हैं, हाइपोथेटिकल मेंबर्स ले रहे हैं, तो इसमें से क्या है कि मानिए जो है आपके नियर अबाउट जो है 40 मेंबर्स जो है वो एबसेंट है, ठीक है। तो अब कितने बचे आपके 560 मेंबर्स, ठीक है। इसमें से क्या है 20 मेंबर्स ने जो है वो एब्सटेन कर दिया वोटिंग के, ये जो है ये वोट नहीं करेंगे, तो आपका कितना बचा 540, ठीक है। यानी अब आपके पास जो है टोटल जो बोल सकते हैं जो प्रेजेंट एंड वोटिंग है वो बेसिकली आपके पास 540 है। तो अगर हम लोग को कोई लेजिस्लेशन पास करना है जो सिंपल लेजिस्लेशन होता है, तो हम लोग को कितना वोट चाहिए रहेगा, सिंपली इसका जो है हाफ, जैसे आपका जो हो जाएगा 270 प्लस वन, मतलब एक ज़्यादा रहना चाहिए, तो आपका 271 वोट्स आपको चाहिए कोई भी लेजिस्लेशन पास करने के लिए, ठीक है। अगर जिस दिन 540 मेंबर्स जो है वो प्रेजेंट है और वोट भी कर रहे हैं, ठीक है। अब देखिए हम लोग जो सिंपल मेजॉरिटी का है उसको कहाँ कहाँ यूज़ करते हैं। कोई भी ऑर्डिनरी लेजिस्लेशन पास करने के लिए, कोई भी मनी बिल जो आपका पास होता है, ठीक है, फाइनेंशियल बिल्स जितने भी होते हैं उसको पास करने के लिए। उसके बाद आपका जो एनसीएम होता है जिसको नो कॉन्फिडेंस मोशन कहते हैं, ठीक है, जब आपको ये कहा जाता है कि कोई पार्टी जो करेंटली पावर, पावर में है वो अब Parliament या लोकसभा का जो है वो कॉन्फिडेंस जो है वो अभी गार्नर नहीं कर रही है, या उसका जो है वो उसके पार्टी में बगावत हो गई है, जो भी हो गई है, अब वो मेजॉरिटी होल्ड नहीं कर रही है, तो उस समय क्या होता है एक नो कॉन्फिडेंस मोशन लाया जाता है। अगर नो कॉन्फिडेंस मोशन जो है वो पास कर लिया जाता है तो माना जाता है कि पार्टी जो है वो जो मतलब अपना कॉन्फिडेंस जो है वो खो चुकी है लोकसभा में।
इसी तरह का एडजॉर्नमेंट मोशन होता है, सेंसर मोशन होता है, कॉन्फिडेंस मोशन होता है, तो इस तरह का चीज़ को जो है हम लोग सिंपल मेजॉरिटी से जो है वो पास करते हैं। तो सिंपल मेजॉरिटी क्या हुआ, जितने लोग आए हैं और जितने लोग वोट किए हैं, ठीक है, उन्हीं में से हम लोग को फिफ्टी परसेंट लेना है। अगर वो फिफ्टी परसेंट से एक वोट और ज़्यादा हम लोग ले आए तो हम लोग का जो है वो सिंपल मेजॉरिटी अचीव हो जाएगा, ठीक है। वैसे ही देखिए फाइनेंशियल इमरजेंसी को भी डिक्लेयर करने के लिए, चाहे प्रेसिडेंट रूल को भी डिक्लेयर करने के लिए आपका जो है, जिसको हम लोग स्टेट इमरजेंसी भी बोलते हैं, उसको भी जो है वो आपको सिंपल मेजॉरिटी से किया जाता है, ठीक है। उसके बाद election of speaker, deputy speaker of Lok Sabha और स्टेट लेजिस्लेचर जो है ये भी आपका इसके ही थ्रू किया जाता है, ठीक है। अब देखिए एक होता है क्या है, अब हम लोग कॉन्स्टिट्यूशनल का, कॉन्स्टिट्यूशन का अमेंडमेंट भी करते हैं। अभी हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं। देखिए कॉन्स्टिट्यूशन का अमेंडमेंट जो होता है बेसिकली हमारे यहाँ जो है वो दो तरीके से होता है। एक तो होता है अंडर आर्टिकल 368, जो कि हम लोग आगे चल के देखेंगे कि उसमें हम लोग स्पेशल मेजॉरिटी यूज़ करते हैं। लेकिन उसके अलावा जो क्या होता है, जो होता है उसके, जो उसके अलावा क्या होता है कि कुछ लेजिस्लेशन जो होते हैं या कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो हम लोग करते हैं that is outside article 368। तो आउटसाइड आर्टिकल 368 जैसे क्या होता है, जैसे ऑल्टरेशन ऑफ स्टेट बाउंड्रीज, ठीक है, या स्टेट का नेम चेंज करना, तो इस तरह का चीज़ के लिए क्या होता है कि हम लोग जो है इसको बोले, इसको हम लोग नहीं बोलते हैं कि this is, this is amendment under article 368। ये अंडर आर्टिकल 368 के, के अंदर का अमेंडमेंट नहीं हुआ, ये उसके आउटसाइड का हुआ, ठीक है। तो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट दो तरीका से होता है, एक अंडर आर्टिकल 368 और एक आउट, एक आउटसाइड आर्टिकल 368। तो आउटसाइड आर्टिकल 368 जो अमेंडमेंट होता है that is done by simple majority, ठीक है। तो आपने, हमने देखा कि सिंपल मेजॉरिटी का यूजेस कहाँ था, यहाँ पर एक देख लिया जो ऑर्डिनरी लेजिस्लेशन पास करना था। इसके अलावा जो, जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में जो आउटसाइड आर्टिकल 368 हो रहा है that is also done with the help of simple majority, ठीक है। तो यहाँ तक आपको सिंपल मेजॉरिटी का कंसेप्ट क्लियर हो गया था। तो अब बताइए एब्सोल्यूट मेजॉरिटी क्या है, जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं। एब्सोल्यूट मेजॉरिटी क्या है, जो कि आपका टीएसएच का 50% है, टोटल स्ट्रेंथ ऑफ हाउस या टोटल मेंबरशिप ऑफ हाउस का 50%, that is absolute majority. और एब्सोल्यूट मेजॉरिटी हम लोग कब यूज़ करते हैं, जब भी इलेक्शंस होता है, जब हम लोग को यह पार्टी जो है वो या हम लोग को गवर्नमेंट फॉर्म करना रहता है, तो हम लोग एब्सोल्यूट मेजॉरिटी का बात करते हैं, ठीक है। सिंपल मेजॉरिटी क्या होता है, प्रेजेंट एंड वोटिंग, जो कि आपके लोग प्रेजेंट हैं और उसमें से जो सिर्फ वोट कर रहे हैं, जो एब्सटेन कर रहे हैं उनको काउंट नहीं करेंगे, ठीक है। जो प्रेजेंट एंड वोटिंग है उसका जो है हमको 50% चाहिए, तो हम लोग को मिल जाता है सिंपल मेजॉरिटी, ठीक है। और सिंपल मेजॉरिटी का यूजेज हम लोग ने देख लिया। अब आता है इफेक्टिव मेजॉरिटी, ठीक है। देखिए अब इफेक्टिव मेजॉरिटी भी आपका कहीं के कॉन्स्टिट्यूशन में जो है वो मेंशन्ड नहीं है, ठीक है। लेकिन आर्टिकल 67, ठीक है, 67 क्लॉज बी में ये मेंशन किया गया है कि हमारे जो वाइस प्रेसिडेंट होते हैं, ठीक है, वाइस प्रेसिडेंट जो होते हैं, जो कि आपके एक्स ऑफिशियो चेयरमैन भी होते हैं राज्यसभा के, उनको हटाने के लिए या उनका रिमूवल के लिए हम लोग को क्या चाहिए, 50% of the effective strength of the house. ठीक है, एक अभी एक नया टर्म आ गया, effective strength of the house. अब ये इफेक्टिव स्ट्रेंथ क्या होता है, तो इफेक्टिव स्ट्रेंथ बेसिकली क्या होता है आपका, जो अगर आप समझने का कोशिश करें यहाँ पर, इफेक्टिव स्ट्रेंथ आपका वैसा स्ट्रेंथ होता है अगर हम लोग टोटल स्ट्रेंथ जो कि आपका टी एस एच है, टोटल स्ट्रेंथ ऑफ हाउस या टोटल मेंबरशिप ऑफ हाउस जो है, उसमें से अगर हम लोग वैकेंट सीट्स हटा दें। अब आप बोलेंगे वैकेंट सीट्स क्या होता है, आपने एब्सेंट, आप यहाँ पर कंफ्यूज नहीं करें, यहाँ पर वैकेंट बोला जा रहा है, एब्सेंट नहीं बोला जा रहा है। एब्सेंट और वैकेंट में बहुत डिफरेंस है। देखिए वैकेंट क्या होता है कि आपने जैसे एक लोकसभा में मान के चलिए कि इलेक्शन हुआ, लोग इलेक्ट हुए, अब ऑब्वियसली आप जानते हैं कि क्या होता है, कुछ कुछ जैसे ब-, बहुत सारे कैंडिडेट जो है वो डबल, अ, सीट से जो है वो लड़ लेते हैं। जैसे हमारे प्राइम मिनिस्टर ही हैं, वो दो सीट से लड़ सकते हैं, लड़ लिए वो लोकसभा। लेकिन होता क्या है कि वो लड़ तो लेते हैं, जीत तो जाते हैं, लेकिन वो क्या होता है कि वो एक ही सीट से जो है वो अपना पावर एक्सेस कर सकते हैं, दूसरा सीट जो है वो उनको वैकेंट करना पड़ता है। ठीक है, तो उस केस में क्या होता है, जैसे अगर आपका डबल मेंबरशिप हो गया है, अगर आपने दो सीट जीत लिया है एक हाउस में, तो आपको जो है एक सीट छोड़ना पड़ेगा। या आप किसी ऑलरेडी किसी दूसरे हाउस के मेंबर थे, आपने दूसरा, दूसरे हाउस में इलेक्शन जीत लिया, तो आपको क्या करना पड़ेगा, उस वाले हाउस में सीट छोड़ना पड़ेगा। या आप, आप ऑलरेडी जो है मेंबर ऑफ Parliament थे और आपने स्टेट लेजिस्लेटिव, अ, असेंबली वाले इलेक्शन में भी आपने सीट जीत लिया है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, अपना जो है Parliament का जो है वो आपको छोड़ना पड़ेगा। तो इस तरह का जब चीज़ होता है तो यहाँ पर क्या होता है, एक वैकेंसी हो जाता है परमानेंट, जिसको हम लोग बोलते हैं। तो वैकेंसी जो है और भी रीज़न से हो सकता है। कैसे हो सकता है, आपका डेथ से, अगर कोई मेंबर ऑफ Parliament की डेथ हो जाए तो वो भी सीट आपका वैकेंट हो जाता है। अगर उन्होंने रिज़ाइन कर दिया, ठीक है, तो भी वैकेंसी हो जाता है। अगर उनका इलेक्शन जो है वो आपका नल एंड वॉइड डिक्लेयर कर दिया गया तो भी वो सीट वैकेंट हो जाता है। अगर उनको डिसक्वालीफाई कर दिया गया ऑन दी, अ, मतलब ऑन दी मैटर ऑफ कह सकते हैं डिफेक्शन, ठीक है, तो वो तब भी जो है सीट वैकेंट हो गया। तो जो भी सीट्स वैकेंट हो गए, एब्सेंट, एब्सेंट नहीं, एब्सेंट का बात नहीं हो रहा है। अच्छा, एक और भी रीज़न होता है वैकेंट होने का, अगर कि आपका कोई भी मेंबर जो है वो सिक्सटी डेज़ के लिए है जो वो एब्सेंट हो जाए विदाउट इन्फॉर्मिंग दी चेयरपर्सन या जो भी स्पीकर है उनको विदाउट इन्फॉर्म किए, हाउस को इन्फॉर्म किए बिना जो है वो एब्सेंट रह जाए, तो उस केस में जो है वो स्पीकर जो है या फिर चेयरमैन जो चेयरपर्सन है वो डिसाइड कर सकते हैं कि इस मेंबर को जो है वो डिस्क्वालीफाई कर दिया जाए या जो है ये सीट वैकेंट हो जाएगा आपका। ठीक है, तो वैकेंसी का बहुत सारा रीजंस हो सकता है। तो जब वैकेंसी आपका होता है तो उन वैकेंट सीट्स को हम लोगों को क्या करना है, टोटल स्ट्रेंथ से हटा देना है, और जो भी सीट्स अब बचेंगे उसमें जो है हम लोग को क्या देखना है, फिफ्टी परसेंट। तो जो भी फिफ्टी परसेंट आपका देखना है इफेक्टिव स्ट्रेंथ का, उसको हम लोग बोल देते हैं इफेक्टिव मेजॉरिटी। बहुत इजी कंसेप्ट है। आपको क्या करना है, टोटल स्ट्रेंथ ऑफ हाउस में से सिर्फ और सिर्फ वैकेंट सीट्स हटा देना है। ठीक है, तो जैसे फॉर एग्जांपल हम लोग लेते हैं, जैसे अभी मान के चलिए फाइव फोर्टी फाइव सीट्स है, ठीक है, फाइव फोर्टी फाइव सीट्स है। तो अब क्या करते हैं हम लोग, इसमें से आपके 35 जो है मान के चलिए वैकेंट है, 35 आपके वैकेंट है, तो अगर 35 है या मान के चलिए 45 वैकेंट है कैलकुलेशन के लिए, तो आपका बचा 500, ठीक है। तो 500 तो आपको कितना चाहिए, 250 प्लस 1, तो बेसिकली 251 आपको सीट्स चाहिए अगर आपको वाइस प्रेसिडेंट को हटाना है सीट से, तो यानी इफेक्टिव मेजॉरिटी, ठीक है। इसी तरह से आपका क्या है, removal of speaker, deputy speaker of Lok Sabha and state legislature assembly को भी हम लोग इसी से करते हैं। तो होपफुली आपका इफेक्टिव मेजॉरिटी या इफेक्टिव स्ट्रेंथ आपको जो है कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा यहाँ से, ठीक है। देखिए अब यहाँ पर जैसे हमने कहा कहा कि आपको कहीं पर कॉन्स्टिट्यूशन में डिफाइंड नहीं होता है, लेकिन आपके आर्टिकल 67 क्लॉज बी में दे दिया गया है कि इफेक्टिव स्ट्रेंथ का 50% चाहिए, तो यहाँ से हम लोग का क्या निकल के आ गया, इफेक्टिव मेजॉरिटी, ठीक है। चलिए हम लोग पढ़ते हैं। अब आ जाता है हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट जो कि आपका स्पेशल मेजॉरिटी, और लोगों को सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन जो होता होता है होता है आपका यहीं पर होता है, ठीक है। इसमें बेसिकली तीन तरह के होते हैं, एक होता है special majority of first kind, एक सेकंड काइंड और एक थर्ड काइंड, ठीक है। अब ये भी देखिए, ये जो क्लासिफिकेशन है this is not given in constitution. बहुत ही बहुत लोगों को कन्फ्यूजन होता है कि अगर वो लक्ष्मीकांत पढ़ते चले जाते हैं तो उनको लगता है कि यही कॉन्स्टिट्यूशन है, ऐसा नहीं है। आपके कॉन्स्टिट्यूशन में जैसे आप पॉकेट वीटो का बात करते हैं या आप जो आप जिस जितना भी वीटो पावर दिया हुआ है गवर्नमेंट को, तो ये वीटो जो पॉकेट वीटो है ये आपका एब्सोल्यूट वीटो है, इस तरह का टर्म्स जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं दिया हुआ है, ठीक है। ये आप हम लोग क्या करते हैं समझने के, के लिए, ईज़ के लिए कि हमको आसानी हो समझने में, इस तरह के टर्म्स को हम लोग यूज़ करते हैं अपने मतलब ईज़ के लिए, ठीक है। तो उसी तरह से हम लोग यहाँ पर जैसे स्पेशल मेजॉरिटी को तीन डिफरेंट तीन कैटेगरीज में डिवाइड कर दिए हैं, ठीक है, जैसे फर्स्ट काइंड, सेकंड काइंड और थर्ड काइंड। अब हम लोग इन लोग को देखते हैं कि इस तरह के मेजॉरिटीज जो है हम लोग कहाँ कहाँ यूज़ करते हैं। सबसे पहले हम लोग देखते हैं फर्स्ट काइंड। देखिए फर्स्ट काइंड क्या है, डेफिनेशन देख लेते हैं, मेजॉरिटी ऑफ टू थर्ड। अब यहाँ पर टू थर्ड की बात आने लगी है, ठीक है। अभी तक हम लोग बेसिकली फिफ्टी परसेंट की देख रहे थे, अब आ गई है टू थर्ड, ठीक है। तो two third members present and voting. चलिए प्रेजेंट एंड वोटिंग हमने कहाँ पर देखा था, जल्दी से बताइए। हमने देखा था सिंपल मेजॉरिटी में, ठीक है। अब special majority of first kind क्या है कि इसमें two third, two, two third जो है आपका मेंबर्स का, का आपको स्ट्रेंथ चाहिए ऑफ प्रेजेंट एंड वोटिंग, ठीक है, जो कि प्रेजेंट है और वोट कर रहे हैं उनका टू थर्ड जो है वो आपको चाहिए कोई भी चीज़ पास करने के लिए। अब ये मेंशन्ड कहाँ है, ये आपका मेंशन्ड है आर्टिकल 249 में। अब आर्टिकल 249 बेसिकली क्या है, आर्टिकल हम लोग यहाँ पर देखते हैं कि यहाँ पर क्या है कि देखिए राज्यसभा जो है, राज्यसभा को जो है ये पावर मिला है कि वो जो है वो एक अगर अ, मतलब special majority of first kind से एक रिजोल्यूशन पास कर दे, ठीक है, तो Parliament को वो रिक्वेस्ट कर सकती है कि वो कुछ लॉज जो है वो स्टेट सब्जेक्ट पर जो है वो बना सकती है, ठीक है। अगर राज्यसभा ऐसा रिजोल्यूशन पास कर दे with, with two third majority of present and voting, तो उस केस में क्या है, Parliament को ये पावर मिल जाएगा कि वो स्टेट सब्जेक्ट पे जो है वो लेजिस्लेट कर सकते हैं, ठीक है।
देखिए यहाँ पर दिया हुआ है power of Parliament to legislate with respect to matters in state list. State list basically क्या होता है, आप हम लोग जानते हैं तीन तरह का लिस्ट होता है, एक होता है यूनियन, एक होता है स्टेट, एक होता है कंकरेंट। तो स्टेट लिस्ट में क्या होता है, जो लॉज बनाने का जुरिस्डिक्शन है that is belong to the state legislative assembly. लेकिन क्या होता है कि राज्यसभा को एक पावर दिया गया है कि अगर वो अंडर आर्टिकल 249 जो है वो क्या करे, अगर टू थर्ड मेंबर्स जो भी है राज्यसभा के उसके प्रेजेंट एंड वोटिंग के मेजॉरिटी से एक रिजोल्यूशन पास कर दे तो जो है फिर Parliament जो है वो किसी भी स्टेट सब्जेक्ट पर जो है वो लेजिस्लेट कर सकता है। ठीक है, तो अब देखिए यहाँ पर ये जो आर्टिकल 249 में इस तरह का आपका देखिए यहाँ पर दिया हुआ है, देखिए यहाँ पर जैसे दिया हुआ है declared by resolution supported by not less than two third of the members present and voting. अब यहाँ पर ये जो दिया हुआ है यहीं से हम लोग निकाल लिए कि चलिए ये जो है ये क्या है, special majority of first kind है। ठीक है, ये कहीं आपका दिया हुआ नहीं है, इसके जो जो मतलब इस आर्टिकल के विद इन दिया हुआ है कि two third majority of present and voting होगा, तो उसको हम लोग मान लेते हैं special majority of first kind. ठीक है, तो यहाँ आर्टिकल 249 से निकल के आपका आ गया special majority of first kind. इसके अलावा एक और आर्टिकल है आर्टिकल 312। इसके अंदर क्या होता है कि राज्यसभा को पावर है कि वो एक रिजोल्यूशन पास करे। ठीक है, यहाँ पर देखिए not less than two third of members present and voting. ठीक है, यहाँ पर भी यही सेम मेजॉरिटी का जो है डिस्कशन हुआ है। इससे क्या है कि वो कोई रिजोल्यूशन पास करती, कर सकती है कोई ऑल इंडिया सर्विस बनाने के लिए। ऑल इंडिया सर्विसेज मतलब क्या होता है, जैसे आप पढ़, आपने पढ़ा होगा आपका इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस है, इंडियन पुलिस सर्विस है, तो इस तरह का सर्विस जो है कि आपका है ऑल इंडिया सर्विसेज है, जो कि आपका कहीं पर भी पोस्टिंग हो सकता है ऑल इंडिया में। जैसे एक होता है आप अगर आप सिविल सर्विसेज के बारे में जानते हैं तो एक होता है आप सेंट्रल सर्विसेज, एक होता है ऑल इंडिया सर्विसेज। ठीक है, तो ऑल इंडिया सर्विसेज बेसिकली क्या होता है कि आपके पूरे, पूरे कंट्री के लिए जो है आपको कहीं पर भी भेजा जा सकता है और बेसिकली आपको क्या है आपका डुअल कंट्रोल रहता है, आप सेंटर के भी एम्प्लॉय हैं और आप स्टेट के भी एम्प्लॉय रहते हैं। ठीक है, तो इस तरह का सर्विस जो है वो राज्यसभा जो है वो क्रिएट कर सकती है एक नया सर्विस ऐसा ऑल इंडिया सर्विस, जैसे अगर मान के चलिए फ्यूचर में ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज जो है वो लॉन्च कर दे, ठीक है, या जो ऐसा करके लोग ले आए डिसाइड कर ले, तो ये राज्यसभा करेगी थ्रू किस, किसके, not less than two third of the members present and voting. ठीक है, मतलब ये जो है आप कह सकते हैं कि आर्टिकल 312 में जो है यहाँ ये फिर से एक जो है special majority of first kind का जो है वहाँ पर दिया हुआ है, जिक्र किया गया है। तो इस तरह का जो मेजॉरिटी है जिसको हम लोग स्पेशल मतलब special majority of first kind बोलते हैं, ये बेसिकली आपका कहाँ कहाँ यूज़ होता है, आर्टिकल 249 में और आर्टिकल 312 में। यही दो जगह आपका बस इस मेजॉरिटी को जो है इसका जिक्र किया हुआ है। तो अगर आपसे कहीं पूछा जाए कि आपको two third of present and voting का अगर मेजॉरिटी चाहिए तो कहाँ कहाँ चाहिए, आर्टिकल 249। 249 क्या है, जब आपको स्टेट लिस्ट पर जो है Parliament को पावर दे दिया जाए लेजिस्लेट करने के लिए, और दूसरा क्या है, जब कोई ऑल इंडिया सर्विसेज अगर आपको क्रिएट करना है तो राज्यसभा जो है वो इतना ही मेजॉरिटी से ऐसा रिजोल्यूशन पास कर सकती है। ठीक है, तो आपका जो है special majority of first kind वो है कवर हो गया।
अब आता है special majority of second kind, ठीक है। ये भी देखिए कहीं मेंशन नहीं है, लेकिन क्या है ये कहीं कहीं आर्टिकल्स में दिया हुआ रहता है इस तरह का मेजॉरिटी, तो हम लोग क्या कर दिए, इसको कैटेगराइज कर दिए। अब देखिए special majority of second kind होता क्या है, majority of two third members of present and voting. ये बहुत ही अच्छा, बहुत ही डिफरेंट टाइप का है। देखिए यहाँ पर क्या है, two third present and voting तो है ही, ठीक है, या fifty percent of T S H. Fifty percent of T S H क्या था, बेसिकली ये एब्सोल्यूट मेजॉरिटी होता था आपका, ठीक है। तो आपको क्या करना है कि दोनों में से देखना है कि दोनों में से ज़्यादा बड़ा कौन सा आ रहा है। जैसे एक दिन मान के चलिए आपका एक दिन वोटिंग हो रहा है, ठीक है, एक एग्जाम्पल हम लोग लेते हैं। जैसे मान के चलिए, अ, अगर हम लोग लेते हैं एग्जाम्पल कि फोर फिफ्टी टोटल जो है मेंबर्स जो है that is आपके सिक्स हंड्रेड मेंबर्स हैं, ठीक है, सिक्स हंड्रेड मेंबर्स हैं और आपके एक दिन प्रेजेंट है फाइव फोर्टी, ठीक है। तो अगर हम लोग इसका फिफ्टी परसेंट लेंगे तो फिफ्टी परसेंट लेंगे तो कितना आ जाएगा, तीन सौ एक मेजॉरिटी हम लोग को चाहिए कोई भी चीज़ पास करने के लिए। लेकिन उस दिन प्रेजेंट एंड वोटिंग कितना है, फाइव फोर्टी है। तो फाइव फोर्टी को अगर हम लोग टू बाई थर्ड करेंगे तो कितना हो जाएगा, जल्दी से बताइए अगर आप लोग करते हैं तो ये हो जाएगा वन एट्टी और ये हो जाएगा थ्री सिक्सटी। तो उस दिन जो है थ्री सिक्सटी और प्लस वन कर देते हैं थ्री सिक्सटी वन। तो उस दिन अगर आपको कोई ऐसा कोई जो भी चीज़, जो भी चीज़ जो special majority of second kind से पास होता है उसको पास करने के लिए आपको कितना वोट चाहिए उस दिन, थ्री सिक्सटी वन। मतलब उस दिन क्या हो रहा है, two third of present and voting जो है वो ग्रेटर देन हो जा रहा है fifty percent of total strength of house. लेकिन किसी किसी दिन हो सकता है कि आपका प्रेजेंट एंड वोटिंग कम हो, लेकिन उस केस में क्या होगा, आपका प्रेजेंट ये जो fifty percent of T S H जो है वो ज़्यादा हो जाएगा, तो उस केस में ये वाला चाहिए रहेगा, ठीक है। तो दोनों को मेजर करना है कि दोनों में से जो ज़्यादा है उसी पर हम लोग को जो है वो मेजॉरिटी मिलेगा और उसी पर जो है हम लोग जो भी चीज़ पास करना चाह रहे हैं वो पास करेंगे, ठीक है। अब देखिए special majority of second kind जो है वो कहाँ कहाँ यूज़ होता है ये हम लोग देख लेते हैं। ये इसका बहुत इंपॉर्टेंट यूज़ है, ठीक है। सबसे पहले क्या है देखिए, constitutional amendment bill which, which does not affect federalism, ठीक है। अब यहाँ पर इस वर्ड को अभी आप भूल जाएं, which does not affect federalism, इसको हम लोग आगे देखेंगे क्या होता है ये। लेकिन अभी हमने देखा था ना कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट दो तरीके से होता है, एक होता है आउटसाइड थ्री सिक्सटी एट, एक होता है इनसाइड थ्री सिक्सटी एट। तो इनसाइड थ्री सिक्सटी एट में जितने भी लॉज पास होते हैं, जितने भी कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल पास होते हैं, वो आपका किससे पास होता है, special majority of second kind, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे आगे कि फ-, वो जो फेडरलिज्म वाला बात हो रहा है उसको हम लोग देखेंगे, अभी आप इसको होल्ड पे रखें, नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग इसको क्लियर करेंगे, ठीक है। लेकिन जो भी आर्टिकल थ्री सिक्सटी एट के अंदर हम लोग जो भी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करते हैं that is done on special majority of second kind. तो वो क्या होता है, two third of present and voting या जो है fifty percent of T S H, दोनों में से जो है वो ज़्यादा है जो, ठीक है। उसके बाद देखिए क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है आपका रिमूवल ऑफ सुप्रीम कोर्ट जज और हाई कोर्ट जज। ये जो है आपका क्या किससे किया जाता है आपका जो है special majority of second kind. ये आप नोट कर लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है यहाँ पर टर्म कि इस जो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट का जो हम लोग जो, अ, जजेस इंक्वायरी एक्ट जो है, जो कि आप जानते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्ट है और जजेस रिमूवल के लिए, उसके अंदर जो है ये दिया हुआ है कि आपका जो है टू थर्ड मेजॉरिटी जो है वो मतलब present and vote, present and voting या fifty percent of T S H जो है उससे ही हम लोग जो है सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के जज को रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। अभी हम लोग सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जज के रिमूवल में बहुत डिटेल में नहीं जाएँगे, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि इनका जो रिमूवल होता है that is done by special majority of second kind. अब आपको क्वेश्चन में कहीं भी अगर आता है किसी भी एग्जाम में तो आपसे ये नहीं पूछा जाएगा कि जो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जो जज हैं उनको हम लोग रिमूव करते हैं special majority of second kind. Second kind नहीं लिखा रहेगा कहीं पर भी, ये हम लोग का खुद का डेफिनेशन है। आपको क्या लिखा रहेगा, it is removed by a majority of two third members present and voting और 50% ऑफ द टी एस एच, ये दिया रहेगा। तो ये स्टेटमेंट दिया रहेगा तो आप बिल्कुल राइट मारेंगे। लेकिन अगर आपका कहीं दे देगा two three two third members of present and voting, या आपका दे दे two three two third present of total strength, तो आप जो है वहाँ से एलिमिनेट कर सकते हैं कि नहीं ये ऑप्शन गलत होगा। एग्जैक्ट स्टेटमेंट ऐसा होना चाहिए तो आपका जो है ऑप्शन सही होगा, ठीक है। उसके बाद देखिए क्या है, रिमूवल ऑफ सीईसी और सीएजी। आपका जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर होते हैं या जो आपके कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल जो होते हैं, तो इनका क्या होता है, इनको सेम स्टेटस दिया जाता है एज अ जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट, ठीक है। तो जब इनको सेम स्टेटस दिया जाता है जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट, तो इनका रिमूवल भी जो है वो सेम मेजॉरिटी से किया जाता है, ठीक है। तो सेम मेजॉरिटी से किया जाता है तो किस तरह से किया जाएगा, आपका special majority of second kind, ठीक है। उसके बाद ये क्या है, approval of national emergency require special majority, ठीक है। अब आपका देखिए <clears throat> जो आपका रहना ये जो है यहाँ पर आर्टिकल 368 नहीं दिया हुआ है। नेशनल इमरजेंसी, जैसे नेशनल इमरजेंसी आप जानते हैं जो हम, जिसको हम लोग कहते हैं जो हमारा सबसे मेजर इमरजेंसी होता है, ठीक है, इसको भी जो इसका अप्रूवल होता है that is done under special majority of second kind, ठीक है। लेकिन ध्यान रखें, हम लोग अभी जस्ट पढ़े थे कि आपका फाइनेंशियल इमरजेंसी और जो आपका स्टेट या प्रेसिडेंशियल इमरजेंसी होता है वो किससे होता है, सिंपल मेजॉरिटी से, ठीक है। तो नेशनल इमरजेंसी आपका जो होता है वो होता है special majority of second kind से। उसके बाद क्या है, resolution by the state legislator for creation of abolition of legislative council, article 169। अब देखिए होता क्या है कि स्टेट जो है, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली जो है वो एक रिजोल्यूशन पास कर सकती है by special majority of second kind कि हम लोग के यहाँ जो है स्टेट काउंसिल जो है वो आप नया स्टेट काउंसिल बना दें, ठीक है, या जो है उसको एबॉलिश करते हैं। तो ये जो रिजोल्यूशन पास होता है that is done under special majority of second kind, ठीक है। तो ये भी एक छोटा सा कंसेप्ट है, आपको याद रहना चाहिए। अगर कहीं कोई स्टेट मतलब स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली को अगर काउंसिल क्रिएट करना है तो वो किससे करेगी, किस रिजोल्यूशन किससे पास करेगी, special majority of second kind. और सेकंड काइंड क्या होता है, two third of members present at voting या fifty percent of T S H, ठीक है। चलिए हम लोग बढ़, अब, अब आपका बात आता है, देखिए अब हम लोग जब <clears throat> कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट की बात कर रहे थे तो आर्टिकल 368 का बात कर रहे थे, तो अंडर आर्टिकल 368 जो है उसमें जो अमेंडमेंट होता है वो that is done by the help of special majority second kind, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए होता क्या है, कॉन्स्टिट्यूशन के बहुत सारे पार्ट्स हैं, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन के बहुत सारे पार्ट्स हैं और कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करने का जो सोल पावर है that is given to parliament, ठीक है। अब देखिए होता क्या है कि कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ ऐसे पार्ट्स हैं, ठीक है, जिस पर जो है स्टेट गवर्नमेंट का जो है वो राय ज़रूरी नहीं है, ठीक है।
वैसा वैसा क्या होता है, मतलब जिसको जो बेसिकली आपका फेडरलिज्म को जो है अफेक्ट नहीं करते हैं, जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट आपका फेडरलिज्म को अफेक्ट नहीं करता है, उसको हम लोग क्या करते हैं, सिर्फ simple majority of second kind से पास कर देते हैं और वो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंड हो जाता है, ठीक है। जैसे किस किस चीज़ को, जैसा ऐसा हुआ जैसे आपका फंडामेंटल राइट्स हुआ, डीपीएसपी हुआ, तो इस पर क्या होता है, अगर कोई अगर फंडामेंटल राइट को अगर Parliament को अमेंड करना है तो वो क्या करेगी, जो एक रिजोल्यूशन है दोनों हाउस में जो है वो special majority of second kind से जो है वो पास कर देगी, तो माना जाएगा कि कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो अमेंड हो गया, ठीक है। लेकिन ये सब क्या किसके अंदर हो रहा है, आर्टिकल 368 के अंदर। लेकिन अब देखिए एक बहुत ही चीज़ होता है, जैसे कुछ चीज़ क्या होता है कि कुछ पार्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन जो होते हैं वो उसमें क्या होता है कि एक फेडरलिज्म वाला भी बात आ जाता है कि उसमें जो है आपको स्टेट का भी राय या स्टेट का कंसेंट जो है वो लेना ज़रूरी हो जाता है, ठीक है। मतलब which affects federalism. Basically article 368 के अंदर अगर आप कॉन्स्टिट्यूशन अमेंड कर रहे हैं तो आप तो करिएगा special majority of second kind से ही, लेकिन क्या है कि जो, जो चीज़ों में फेडरलिज्म भी अफेक्ट होता है, जहाँ पर फेडरलिज्म का भी बात, बात आने लगता है, तो वहाँ पर हम लोग को क्या एक एक्स्ट्रा और प्रिकॉशन क्या लेना पड़ता है कि हम लोग को सपोर्ट लेना पड़ता है 50% of the state legislature by a simple majority. मतलब अब यहाँ पर बात समझने का कोशिश करिए कि अगर हम लोग कॉन्स्टिट्यूशन का ऐसा पार्ट अमेंड कर रहे हैं जो कि आपका फेडरलिज्म को भी अफेक्ट करता है, तो वो क्या चीज़ से पास होगा, special majority of second kind, वो तो Parliament ने कर दिया। उसके बाद वही रिजोल्यूशन जो है जाता है आपका स्टेट असेंबली में और 50% ऑफ द स्टेट लेजिस्लेचर, मतलब जितने भी स्टेट्स हैं उसमें से टोटल 50% स्टेट को जो है इसको रेटिफाई करना पड़ेगा कि आप जो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट किया है Parliament ने वो बिल्कुल सही किया है और इसको हम लोग भी मतलब इसको जो है सेकेंड करते हैं इस चीज़ को, और तब वो जाके वो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट जो है वो पास होगा, ठीक है। तो और उसमें क्या करते हैं, बस 50% ऑफ स्टेट लेजिस्लेचर, सारे स्टेट लेजिस्लेचर का जरूरत नहीं है, जब जैसे 50% ओवर हो गया माना जाएगा कि कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट जो है वो पास हो गया, ठीक है। और ये जो स्टेट लेजिस्लेचर जो इस चीज़ को करते हैं, रेटिफाई करते हैं इस, अ, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट चीज़, अ, बिल को, वो किसके करते हैं, थ्रू सिंपल मेजॉरिटी, ठीक है। तो Parliament ने पास किया इसको special majority of second kind से, लेकिन जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली है वो पास कर रही है सिंपल मेजॉरिटी से। अब हम लोग देखते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन के ऐसे कौन से पार्ट है जो ऐसा मतलब ऐसा मेजॉरिटी का जो है वो ज़रूरत पड़ता है। तो उसमें सबसे पहले आता है देखिए election of president and its manner. अगर आपने POLITY पढ़ा होगा तो वहाँ पर आपने पढ़ा होगा प्रेसिडेंट का इलेक्शन। तो प्रेसिडेंट के इलेक्शन में आप जानते हैं कि Parliament के दोनों हाउस प्लस जो है स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली का भी जो है वहाँ पर योगदान होता है। लेकिन अगर हम लोग कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट कर रहे हैं और उसमें ये चेंज कर दे रहे हैं कि प्रेसिडेंट के इलेक्शन में जो है स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली का अब योगदान नहीं होगा, तो ये जो है आपको इस तरह के कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट को पास कराने के लिए स्टेट का भी कंसेंट चाहिए, क्योंकि यहाँ पे फेडरलिज्म भी अफेक्ट हो रहा है, क्योंकि प्रेसिडेंट के इलेक्शन में जो है स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली का भी योगदान होता है। तो जिन चीज़ों में जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली का योगदान होता है उस प-, वैसे पार्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन को Parliament जो है वो अकेले अमेंड नहीं कर सकती है, ठीक है। जैसे देखिए any of the list in this, देखिए सेवेंथ शेड्यूल में क्या है, सेवेंथ शेड्यूल में क्या होता है बताइए? आपका यूनियन लिस्ट होता है, स्टेट लिस्ट होता है, कंकरेंट लिस्ट होता है। अब Parliament ने डिसाइड किया कि इस जैसे स्टेट लिस्ट, स्टेट लिस्ट से कुछ जो है उठाकर हम लोग कंकरेंट लिस्ट में डाल देते हैं, ठीक है। तो ये काम करने के लिए Parliament के हाथ में तो सिर्फ नहीं है, उनको क्या है स्टेट का भी कंसेंट लेना पड़ेगा, क्योंकि इस पर क्या होता है, इससे स्टेट का भी जो है वर्किंग अफेक्ट होगा, क्योंकि स्टेट का कुछ पावर जो है वो कंकरेंट लिस्ट में चला जाएगा, ठीक है। तो इस तरह का डिसीजंस जिसमें फेडरलिज्म अफेक्ट होता है उसको हम लोग किसे करते हैं, special majority of second kind plus fifty percent of the state legislature by a simple majority, ठीक है। यहाँ पर कंसेप्ट आपका बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। अब आता है सबसे unique, that is special majority of third kind. ये रेयरेस्ट ऑफ, हम लोग ने आज तक इसको यूज़ नहीं किया है, ठीक है। इसमें क्या होता है, two third members of total strength of house, ये सबसे बड़ा हो गया। देखिए अभी तक हमने क्या पढ़ा था, two third of present and voting, ठीक है। अब आ गया है two third members of T S H, मतलब अगर आप मान के चलें कि अगर आपका 540 मेंबर्स है तो टू थर्ड कितना हो गया जल्दी से बताइए, 180 मतलब 360, मतलब 360 मेंबर्स का आपको चाहिए तब जाके कोई रिजोल्यूशन जो है वो पास होगा आपके special majority of third kind से। और एक ही काम और एक ही चीज़ है, ये कहाँ है, रिमूवल या जिसको आप कहते हैं इम्पीचमेंट, इम्पीचमेंट ऑफ प्रेसिडेंट जो है वो that is done by special majority of third kind, ठीक है। और ये भी आपके आर्टिकल में मेंशनड है, जो कि आपका अगर आप आर्टिकल में पढ़ने जाएंगे जो रिमूवल ऑफ, अ, प्रेसिडेंट से रिलेटेड जो आर्टिकल है वहाँ पर आप पढ़ेंगे तो वहाँ पर लिखा रहेगा two third membership of total strength of house या टोटल मेंबर्स ऑफ हाउस, ठीक है। तो एक ही चीज़ है, third special majority of third kind क्या चीज़ में यूज़ होता है, सिर्फ और सिर्फ इम्पीचमेंट ऑफ प्रेसिडेंट में, ठीक है। तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं आगे। देखिए यहाँ पर दिया हुआ है थर्ड काइंड, जैसे आप देखेंगे जो आपका आर्टिकल 61 है, ठीक है, यहाँ पर देखिए जैसे दिया हुआ है, if a result of investigation a resolution is passed by majority of not less than two thirds of the total membership of the house by which the charge was investigated. तो यहाँ पर आप देख रहे हैं two third of T S H का बात हो रहा है। तो जब भी two third of T S H का बात हो रहा है तो वो कहाँ पर होगा, सिर्फ और सिर्फ इम्पीचमेंट ऑफ प्रेसिडेंट में, ठीक है। चलिए तो क्विक रिवीजन करते हैं, जल्दी से बताइए। यहाँ पर सबसे पहले एब्सोल्यूट मेजोरिटी क्या था, ए एम हम लोग लिख देते हैं, जल्दी से रिवाइज करते हैं, fifty percent of T S H, ठीक है। उसके बाद आया सिंपल मेजोरिटी, सिंपल मेजोरिटी क्या था जल्दी बताइए, fifty percent of present and voting, ठीक है। उसके बाद इफेक्टिव मेजोरिटी आया तो क्या था, fifty percent of effective strength. Effective strength क्या होता था आपका, टी एस एच में अगर हम लोग माइनस कर दें वैकेंट, ठीक है। और उसके बाद आता है स्पेशल मेजोरिटी। स्पेशल मेजोरिटी में पहला क्या था, स्पेशल मेजोरिटी वन क्या था, two third present and voting. Special majority two क्या, क्या था, two third present and voting, ठीक है। और Fifty percent of T S H, दोनों जो दोनों में से जो ज़्यादा हो उससे करना है। और special majority of third kind क्या था, क्या था आपका बताइए, two third of T S H, जो कि हम लोग यूज़ करते हैं सिर्फ और सिर्फ इम्पीचमेंट ऑफ प्रेसिडेंट में, ठीक है। तो एक क्विक रिवीजन था। अब यहाँ पर हम लोग special majority of second kind में भी देखे थे कि इसको अगर हम लोग अगर आर्टिकल 368 के अंदर यूज़ कर रहे हैं और उसमें अगर हम लोग फेडरल प्रोविजन को अमेंड कर रहे हैं तो उसमें हम लोग को क्या चाहिए था, 50% ऑफ स्टेट लेजिस्लेचर का भी कंसेंट चाहिए था, ठीक है, जो कि वो करेंगे किससे, सिंपल मेजॉरिटी से उसको रेटिफाई करेंगे, ठीक है। तो इस वीडियो से अब आपका जो है पूरा मेजॉरिटी जो है वो क्लियर हो गया होगा, आपको कहीं पर भी कोई कन्फ्यूजन नहीं होगा। अब अगर आप कोई भी आर्टिकल पढ़ते हैं या कोई भी एडिटोरियल का चीज़ पढ़ते हैं तो अब आपको ढंग से पूरा क्लैरिटी आएगा, ठीक है। तो चलिए मान के चलते हैं कि आपका जो है कन्फ्यूजन दूर हो गया। इसी तरह का कुछ कंसेप्चुअल वीडियोस जो है जो कि आपके जो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल हो, ठीक है, क्योंकि आपको जनरली ऐसा जो है डाउट्स हमेशा दिमाग में रह जाता है और एज अ स्टूडेंट क्योंकि हम भी हम लोग भी स्टूडेंट रह चुके हैं तो ये चीज़ पता रहता है कि जो है डाउट कहाँ पर क्रिएट होता है, ठीक है। तो इस तरह का वीडियोज़ जो है वो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा, क्योंकि आपको बुक में जो है हर चीज़ लिखा हुआ रहता है, लेकिन क्या होता है क्लैरिटी नहीं रहता है। क्लैरिटी नहीं रहने से आपका हमेशा डाउट जो है वो लिंगर होते रहता है, ठीक है। तो चलिए हम लोग ऐसे ही किसी यूज़फुल वीडियो में मिलेंगे, तब तक थैंक यू।